चलिए अब बढ़ेंगे आगे और दर्शकों से बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। हमारे साथ अगले दर्शक फोन लाइन पर Sandeep Singh है Ramnagar से। नमस्कार संदीप, पूछिए क्या सवाल लेकर आए हैं आप?
आ गया
संदीप, टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए और फिर अपना सवाल पूछिए।
हाँ जी नमस्कार मैडम।
बताइए सर। नमस्कार संदीप, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, दोनों एक्सपर्ट्स आपकी आवाज सुन पा रहे हैं।
जी जी मैडम मेरी मैं सेना में कार्यरत हूँ और मेरी जी जी।
जी बताइए सर, एक्सपर्ट से क्या पूछ रहे हैं?
हेलो।
आपने बताया था आप आर्मी में हैं और कुछ एक loan की भी बात कर रहे हैं, प्लॉट के लिए आप बात कर रहे हैं शायद। जी आप टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए, फिर अपना सवाल पूछिए।
जी मैडम मुझे।
चलिए संदीप, आपकी आवाज हम तक पहुंच नहीं पाए क्लियरली, लेकिन आपने ईमेल से भी शेयर किया था सवाल, उसको जरा चेक करते हैं। जैसे आपने अभी भी बताया कि आप आर्मी में काम करते हैं, कुछ जॉब प्रोफाइल से कितना फर्क पड़ेगा वो भी जानते हैं एक्सपर्ट से। साथ ही हर्ष, हर्ष सर, जैसे इन्होंने अपने बारे में बताया, सैलरी करीब थर्टी थाउजेंड है इनको मिलती है मंथली, loan लेना चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन ये है कि प्लॉट के लिए लेना चाह रहे हैं और आगे ये भी लिखते हैं कि कुछ इन्वेस्टमेंट पर्पस है, यानी उस पर कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहते, एक प्लॉट खरीद रहे हैं जिस पर ये कुछ शायद इनके दिमाग में हो कि हो सकता है कुछ टैक्स छूट वगैरह भी इनको मिलती हो, उस पर भी आपसे राय लेंगे। और साथ ही दस लाख तक का loan क्या इनको मिल सकता है इस सैलरी पर, लुकिंग एट the fact कि ये आर्मी में काम करते हैं। और कुछ और भी इसमें चीजें हैं जो आपसे जानना चाहेंगे, यानी कि प्लॉट की कीमत का कितना परसेंट तक loan मिल जाएगा। हर्ष सर।
तो जहाँ तक प्लॉट के लिए loan लेने का सवाल है, वो बहुत रिस्ट्रिक्टिव होता है as compare to a home loan. पहली बात तो यह है कि हर किसी प्लॉट के लिए आपको बैंक से loan नहीं मिलेगा। आ, ये प्लॉट या तो आपको स्टैट्यूटरी, जो उस स्टेट का स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है आ, उससे खरीद रहे हो, या फिर पर्टिकुलर बैंक्स के पर्टिकुलर स्कीम्स को अप्रूव करती हैं, उन्हीं को खरीदेंगे तो मिलता है। एग्रीकल्चरल प्लॉट के सामने loan नहीं मिलता। आपको डाउन पेमेंट भी ज़्यादा करना पड़ता है, 30 से 40% डाउन पेमेंट करना होगा। नंबर ऑफ ईयर जो loan मिलता है वो भी नॉर्मली रिलेटिवली रिस्ट्रिक्टेड होता है। पंद्रह साल नॉर्मली मैक्सिमम मिलेगा, वैसे बीस भी दे देते हैं, लेकिन नॉर्मली उसको रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश करते हैं बैंक्स। तो इनकी जो सैलरी है उसके बेसिस पर दस लाख का loan मिल सकता है अगर और कोई इनके loan नहीं है और क्रेडिट रिकॉर्ड इनका अगर अच्छा है तो। लेकिन ये याद रखना होगा कि प्लॉट अप्रूव्ड होना चाहिए, जैसे मैंने कहा, और पंद्रह से सोलह लाख की कॉस्ट होगी तो पाँच से छः इनको जेब से देने होंगे तो शायद दस लाख का loan मिलेगा। और Plot Loan के लिए कोई भी टैक्स बेनिफिट नहीं है, कोई भी टैक्स बेनिफिट इनको इस loan रीपेमेंट पर बिल्कुल भी नहीं मिलेगा।
चलिए, तो एक बात तो साफ हुई कि टैक्स छूट का अगर आपके दिमाग में हो तो प्लॉट के लिए ये चीज़ नहीं होती है, प्रोविजंस में नहीं है ये। लेकिन अभिषेक, आप क्या कहते हैं? जैसे इन्होंने बताया अपनी मेल में, plot is for investment purpose, तो क्या जो एक आमतौर पर आप जैसे कई बार सलाह भी देते हैं कि अगर कंस्ट्रक्शन भी करना हो तो एक अलग तरह का loan, कॉम्पोजिट loan के लिए अप्लाई किया जा सकता है, पर अगर सिर्फ प्योर इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए प्लॉट लेना हो, कहाँ पर ये अप्लाई करें, किन किन बैंक्स या इंस्टीट्यूशंस को ये संपर्क कर सकते हैं और ब्याज दर लगभग कितनी मिल पाएगी?
देखिए, सबसे पहले तो प्लॉट सिर्फ इन्वेस्टमेंट के लिए स्कीम के loan मिलना बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि जैसा हर्ष जी ने बताया कि ये Plot Loan जो बैंक्स होते हैं थोड़ा सा रिस्की मानते हैं और इसलिए काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्टिव मेजर्स करते हैं। तो एक उनका मेजर ये भी होता है कि जो भी आपने प्लॉट लिया है within three to five years depending upon institution to institution, वो आपको टाइम देते हैं कि इतने टाइम के अंदर में आपको कंस्ट्रक्शन शुरू करना पड़ेगा। अगर आप शुरू नहीं करते हो तो इनफैक्ट वो क्लॉज रखते हैं कि आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो उन्होंने आपको ऑफर किया है वो ऑलमोस्ट वन टू one point five percent बढ़ जाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा डिस्करेज करते हैं कि सिर्फ इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लो। सो सर ये पहली बात है। दूसरी बात यह है कि इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आपने पूछा वो टिपिकली थोड़ा सा हायर होता है पच्चीस बेसिस पॉइंट, लेकिन अभी आप देखो ये लास्ट क्वार्टर है फाइनेंशियल ईयर का, तो कई काफ़ी बैंक्स काफ़ी कॉम्पिटिटिव हैं। तो अगर ये कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं विद इन फाइव ईयर्स और जैसा you know पहले बताया गया है कि इनके पास thirty percent approximately margin money है, तो ये डेफिनेटली जा सकते हैं। इसके अलावा और भी मेजर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपका जो प्लॉट है विद इन सिटी है, आउटसाइड सिटी है, अगर विद इन सिटी लिमिट हुआ तो आपको जो मार्जिन मनी कम देनी पड़ेगी। सिमिलरली आपका जो रीसेल है या फिर आपका ये नया प्लॉट है, अगर आपका नया प्लॉट है तो आप बिल्डर्स ले रहे हो या फिर आप डायरेक्ट गवर्नमेंट अथॉरिटी से ले रहे हो, तो कई सारे रेस्ट्रिक्शंस होती हैं। तो डेफिनेटली ये मिलना आसान नहीं होता है। मैं रिकमेंड करूंगा कि डेफिनेटली ये दो तीन लीडिंग प्लेयर्स को अप्रोच करें और फिर वहाँ पे देखें कि इनकी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि नहीं।
चलिए, तो ICICI Bank, HDFC Limited और LIC Housing ये कुछ संस्थान है जहां पर आप जाकर आप एटलीस्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, जान सकते हैं कि आपको किस ब्याज दर पर ये loan ऑफर कर रहे हैं। लेकिन जहां तक हर्ष सर ने बताया कि टैक्स छूट का कोई आपको लाभ नहीं मिल पाएगा प्लॉट की केस में, और साथ ही अगर इन्वेस्टमेंट पर्पज से ले रहे हैं तो एक बार डिटेल थोड़ा सा गौर करना होगा कि बैंक आपको loan देता है या नहीं, थोड़ी सी दिक्कत हो सकता है कि हो जाए आपको। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकेंगे। हर्ष रुंगटा और साथ ही हमारे साथ अभिषेक द्विवेदी बने हुए हैं, उनसे और चर्चा जारी रखेंगे, loans पर आपके सवालों को लेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।